Hey guys, this is Sarfe and welcome to my YouTube channel. तो फिलहाल अभी आपके सामने क्वेश्चन है class ten के trigonometry का, जो कि बेहद प्यारा सा है। और जैसा कि आप बचपन से जानते आ रहे हो, मैं अक्सर कहा करता हूं trigonometry identity के क्वेश्चन का सॉल्यूशन करने के लिए कि इसको सबसे पहले आप सिंपल फॉर्म में चेंज कर दो। और सिंपल फॉर्म कहने का क्या सेंस है, साइन थीटा और कॉस थीटा। अगर आप सिंपल फॉर्म में चेंज कर देते हो तो समझ लो आपका फिफ्टी परसेंट सॉल्यूशन हो गया। मतलब कहने का सेंस क्या है कि आपको एक वे मिल जाएगा कि हम आगे कैसे प्रोसीड करेंगे। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, मतलब क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो जाहिर सी बात है सॉल्यूशन भी इंपॉर्टेंट होगा। तो कंडीशन है वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, तभी आपको बातें समझ में आएगी। साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, cosec theta minus sin theta equal a cube, sec theta minus cos theta equal b cube. Then we have to prove that a square b square into a square plus b square that equal one. आप बातें समझ में आ रही है ना? चलिए इस क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन देखते हैं। बस हमारे साथ बने रहिएगा, मैं इंशाअल्लाह करीम आपके लिए बहुत कुछ पेश करने वाला हूं। हर एक ऐसा कॉन्सेप्ट, हर एक ऐसा कंटेंट जो आपके फाइनल बोर्ड में फायदे करने वाले हैं, फायदे होने वाले हैं। चलिए देखते हैं। मेरे को जो गिवन है cosec theta minus sin theta equal a cube, तो आप जरा गौर फरमाओगे, मैं यहां पर लिख देता हूं। और मैं अक्सर कहता हूं ना कि सिंपल फॉर्म में चेंज करो, तो कॉसेक का सिंपल फॉर्म क्या होता है जरा सोचिए, वन बाई साइन थीटा। तो मैं इसको लिख दूंगा one by sine theta minus, ये तो ऑलरेडी सिंपल में है, that equal a cube. इसके नीचे वन देखकर एल सी एम लेंगे तो मेरे को एल सी एम क्या आएगा, साइन थीटा। तो अब यहां पे लिखेंगे क्या, one minus sine square theta that equal a cube. Clear है बातें? अब वन माइनस साइन स्क्वायर आपने बचपन में पढ़ रखा है, क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा। तो मैं इसको लिख देता हूं क्या, cos square theta by sine theta that equal a cube. अब हम क्या करने वाले हैं, ये थ्री, जब एक बात हमेशा याद रखिएगा, जब भी मान लो एक्स स्क्वायर इक्वल समथिंग हो, मान लो एम है, तो x equal जो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे क्या लिखेंगे, x to the power m का पावर वन बाई टू। या मान लो यहाँ पे x cube equal m है तो हम x equal लिखेंगे क्या, m का पावर वन बाई थ्री। मतलब इधर का जो लेफ्ट साइड का जो पावर होगा वो राइट साइड जाने के बाद वन बाई हो जाता है। इस बात को हमेशा जहन में रखिएगा। तो आप जरा गौर फरमाओ, cos square theta by sine theta that equal a cube, तो ये a equal क्या होगा आप खुद सोच सकते हो। a equal हम लिख सकते हैं क्या, cos square theta by sine theta पूरा पावर क्या होगा, वन बाई थ्री। सोचिए ये थ्री जब इधर जाएगा तो वन बाई थ्री होगा कि नहीं होगा। मैंने ए का वैल्यू फाइंड कर दिया। आइए इसी तरीके से बी का वैल्यू फाइंड करते हैं। तो बी फाइंड करने के लिए हमें जो रिलेशन है sec theta minus cos theta that equal b cube.
तो सेम बात ये हो जाएगा हमारा वन बाई कॉस थीटा और minus cos theta that equal b cube. Clear है? सेक को मैंने वन बाई कॉस लिख दिया। अब क्या करेंगे, इसके नीचे वन देकर एल सी एम लेंगे, तो मेरे को एल सी एम हो जाएगा कॉस थीटा, यहाँ पे आपका हो जाएगा one minus cos square theta that equal b cube. Clear बात है? और वन माइनस कॉस स्क्वायर होता है, आप बचपन में पढ़े थे, क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा। तो sine square theta by cos theta that equal b cube. अब ये पावर थ्री जो देख पा रहे हो, ये थ्री जब राइट साइड आएगा, सॉरी लेफ्ट साइड आएगा तो क्या होगा, सिंपल सी बात है, पावर वन बाई थ्री इस पूरे टर्म का, तो मैं लिख सकता हूं क्या, b equal sine square theta by cos theta, इसका पूरा पावर वन बाई थ्री। यहां तक बातें समझ में आई होगी उम्मीद करता हूं। जिस तरीके से हमने ए का वैल्यू निकाला इतना का power one by three, similarly हमने बी का वैल्यू फाइंड कर लिया इतना का power one by three. Is it clear सारी बातें? चलिए आगे मूव करते हैं। अब हमारा एल एच एस जो क्या है देख सकते हैं, एल एच एस मैं यहाँ लिख देता हूँ और फिर फर्दर इसको सॉल्व करेंगे। A square b square into a square plus b square, ये है ना आपका एल एच एस, दिख रहा होगा उम्मीद है, थोड़ा सा दिख रहा है, थोड़ा सा और ऊपर लिख देता हूँ, को, <clears throat> कोई बात नहीं। लिखते हैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर दिख रहा है, चलिए into a square plus b square, ये हमारा एल एच एस है, उम्मीद है दिख रहा हो, बिल्कुल क्लियर है। अब क्या करना है कि इसमें <clears throat> ए और बी का वैल्यू पुट करना है। अब मन में ख्याल आ रहा होगा, अच्छा अब बातें समझ में आई क्या, इसीलिए आप ए और बी का पहले वैल्यू फाइंड कर दिया। बेशक मैं ए और बी का वैल्यू फाइंड कर दिया। अब क्या करेंगे, इस एल एच एस में ए और बी का वैल्यू पुट करेंगे और फिर इसके बाद सॉल्व करने के बाद देखेंगे कि मेरे को रिलेशन जो चाहिए वो वन चाहिए। देखते हैं कैसे आता है। इसको फिलहाल इरेज कर देता हूं और आप जरा गौर फरमाइएगा, यहाँ पे है ए स्क्वायर, तो ए का वैल्यू मेरे को क्या है, cos square theta by sine theta, इसका पावर वन बाई थ्री। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखेंगे क्या, एल एच एस में आपका हो जाएगा ए स्क्वायर है, तो यहाँ लिखा जाएगा क्या मेरे को, cos square theta by sine theta, और इसका पावर एक मिनट देख सकते हो आप, यहाँ वन बाई थ्री है बट हमें स्क्वायर लाना है। चलिए लिख ही देते हैं, क्या दिक्कत है, ये वन बाई थ्री और ये स्क्वायर, फिर इंटू बी का स्क्वायर, तो बी आप देख सकते हो, बी मेरे को sine square theta by cos theta, sine square theta by cos theta, इसका पावर तो ऑलरेडी वन बाई थ्री है, और फिर इसका क्या होगा, स्क्वायर। क्लियर दिख रहा है सारी बातें? चलिए इंटू फिर क्या है, a square plus b square, तो मैं यहां पर लिख देता हूं a square plus b square का मतलब क्या होगा, आप खुद देख सकते हो। मैं चाहता तो इसे शॉर्ट करके बना सकता था। ए स्क्वायर का वैल्यू क्या हो जाएगा, फिर वही बात <clears throat> ये पूरा लिखा जाएगा cos square theta by sine theta, इसका power one by three square plus फिर क्या हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा sine square theta by cos theta, इसका पावर वन बाई थ्री और फिर क्या होगा पूरा स्क्वायर। उम्मीद है दिख रहा है सारी बातें। मैंने a square b square into a square plus b square में डाल दिया, बातें समझ में आई ना। ए का स्क्वायर का मतलब इतना का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब इतना का स्क्वायर। मैंने एल एच एस के प्लेस पर हमने यहाँ पे पुट कर दिया। अब जरा गौर फरमाओ, याद करो बचपन में आपने पढ़ा था कि जब पावर का पावर होता है तो वहां पे हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो जरा गौर फरमाइएगा, स्पेस भी कम है, इसी में से मेरे को सारा चीज क्लियर करना है। तो ये तो टू बाई थ्री होगा, वन बाई थ्री का पावर टू है तो टू से इसको मल्टीप्लाई जाएगा टू बाई थ्री, और फिर इस टू बाई थ्री को फिर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, एक मिनट आप देख सकते हो, तो आपका हो जाएगा कॉस का power four by three theta. मैं आपको शॉर्ट में लिख दिया, one by three into two देख सकते हैं, one by three into two क्या होगा टू बाई थ्री, और फिर two by three into two क्या होगा आप देख सकते हो फोर बाई थ्री, ठीक है। बाई साइन का पावर यहां पे क्या हो जाएगा, साइन थीटा का पावर आपका हो जाएगा one by three, sorry two by three. Sine का पावर क्या होगा टू बाई थ्री, क्योंकि साइन टू बाई थ्री तो यहां भी साइन का power two by three, clear है। फिर यहां पर सेम बात यहां लिखेंगे क्या, साइन का पावर हो जाएगा आपका दो दो चार four by three theta by cos का पावर हो जाएगा आपका टू बाई थ्री थीटा। आप एक बार क्लियर देख लो, हमने इसका स्क्वायर किया तो ऊपर में फोर बाई थ्री आ जाएगा, नीचे में हो जाएगा कॉस का पावर टू बाई थ्री ना सिर्फ। चलिए अब जरा गौर फरमाइएगा, यहाँ पे यहाँ पर भी वैसा ही कुछ होगा, कॉस का power four by three theta by sine का power two by three theta plus sine का power four by three theta by cos का पावर हो जाएगा आपका टू बाई थ्री थीटा। उम्मीद है बातें समझ में आई होगी। अब यहाँ पे आगे सॉल्व करने वाले हैं, तो जरा गौर फरमाइएगा, कॉस का पावर फोर बाई थ्री और कॉस का power two by three base equal है तो पावर को क्या करेंगे माइनस करेंगे, तो four by three minus two by three क्या होगा, four by three minus two by three जब सॉल्व करोगे तो आएगा टू बाई थ्री। मतलब यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग क्या, कॉस का power two by three theta into फिर साइन का पावर फोर बाई थ्री है, यहाँ साइन का पावर टू बाई थ्री है, तो four by three minus two by three क्या हो जाएगा, साइन का power two by three theta. Clear है। अब यहाँ पे देख सकते हैं एल सी एम लेंगे तो साइन का power two by three into आपका हो जाएगा यहाँ पे क्या, कॉस का पावर टू बाई थ्री। उम्मीद है दिख रहा होगा, क्लियर है बात है। चलिए इसको इससे डिवाइड करें तो साइन वाला कैंसिल हो जाएगा, कॉस बच जाएगा, कॉस को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो पावर का पावर क्या होता है, सॉरी मल्टीप्लाई में बेस इक्वल होता है तो पावर को प्लस करते हैं, तो फोर बाई थ्री या प्लस टू बाई थ्री क्या होगा, एल सी एम थ्री, तो four plus two six by three क्या हो जाएगा, मैं शॉर्ट में ले देता हूँ कॉस स्क्वायर थीटा प्लस। <clears throat> समझे कैसे मैंने लिखा, कॉस का power four by three into cos का power two by three, L C M लोगे तो थ्री आ जाएगा, तो four plus two six by three, और सिक्स बाई थ्री का मतलब होता है टू। सेम वही बात यहाँ पे कॉस से कॉस कैंसिल हो जाएगा, साइन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ भी आएगा आपका क्या, साइन का पावर टू बाई थ्री, ठीक है। अब देखिए साइन स्क्वायर इससे कट जाएगा और इससे ये आपका कट जाएगा, आपको यहाँ पर रिजल्ट आया cos square theta plus sine square theta that equal बचपन में पढ़े थे हम लोग वन होता है, और यही मेरे को आर एच एस चाहिए जो कि प्रूव्ड हो गया। उम्मीद है बातें समझ में आई। मैंने शॉर्ट में यहाँ पे आपका क्या सॉल्यूशन कर दिया। मैंने क्या क्या मैं फिर से आपको ओरली बताना चाहूँगा। <clears throat> सबसे पहले इस क्वेश्चन में ए और बी हमने फाइंड किया, फिर उसके बाद एल एच एस हमारा A square into B square into A square plus B square, इसमें हमने पुट किया। और यहाँ पे आपको मेन बातें समझना है कि यहाँ इसका पावर तो हो जाएगा two by three into two four by three, but इसका पावर जो होगा सिर्फ ये टू बाई थ्री ही तो होगा, साइन का पावर जो होगा सिर्फ टू बाई थ्री, वैसा ही इसमें भी साइन का पावर फोर बाई थ्री और नीचे कॉस का पावर जो हो जाएगा मेरे को टू बाई थ्री इंटू बस, उसके बाद एल सी एम ले सॉल्व के रिजल्ट आपके सामने है। उम्मीद है बातें आपको समझ में आई। समझ में आई तो प्लीज रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के बीच शेयर करिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए एनर्जी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।